Hello everyone, I am back with another video and the topic is van't Hoff isochore और van't Hoff equation. Van't Hoff equation एक बहुत जानी मानी इक्वेशन है और इसका जो डिराइव करके फॉर्मूला आएगा वो भी कई जगह यूज़ होता है। हमने लास्ट वीडियो में पढ़ी थी van't Hoff isotherm, जिसमें हमने पढ़ा था कि अगर हम कोई मनमानी कंसंट्रेशन लेते हैं या पार्शियल प्रेशर लेते हैं रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स का, तो जो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने में एनर्जी का चेंज होता है, कैसी एनर्जी, फ्री एनर्जी का चेंज होता है, वही पूरी इक्वेशन कहलाती है van't Hoff isotherm. तो अगर हम इसमें देखें van't Hoff isochore में देखें तो van't Hoff isotherm वाली इक्वेशन से ही हम इसकी इक्वेशन भी निकालेंगे। तो अगर हम देखें कि van't Hoff isotherm equation जो होती है पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में क्या होती है, minus delta G is equals to R T log K P minus R T sigma N log P. अब इसके बाद हम इसी इक्वेशन से van't Hoff isochore की इक्वेशन निकालेंगे या फिर van't Hoff equation निकालेंगे। चलिए देखते हैं। तो for a homogeneous gaseous reaction in which the product and reactants are at unit pressures, we see from the last equation that delta G is equals to minus R T log K P. अब मान लो कि कोई गैसियस रिएक्शन होमोजीनियस है तो उसमें हमें पता है कि जो प्रोडक्ट और रिएक्टेंट्स होते हैं वो कितने प्रेशर पे होते हैं, यूनिट प्रेशर पे, यानी कि वन प्रेशर पर, ठीक है। तो हम जो अभी पिछली इक्वेशन देखी थी van't Hoff isotherm वाली, उसमें हमने जो सेकंड टर्म था उसमें सब चीज़ यूनिट लगा दी, जो सिग्मा एन लिखा हुआ था ना, अब हर किसी का प्रेशर वन है तो हमने उस सबको वन वन मानकर उस वाली टर्म को हटा दिया है। तो ये बचा delta G is equals to minus R T log K P. उसके बाद हमने इसी इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट किया किसके रेफरेंस में, टेम्परेचर के रेफरेंस में, और प्रेशर कैसा रखा, कांस्टेंट रखा। तो रिएक्शन कैसी हो गई, delta D delta G by D T और ब्रैकेट के बाहर लिखा है पी। अच्छा, ये जो ब्रैकेट के बाहर नीचे की साइड जो भी टर्म लिखी होती है उसका मतलब होता है कि ये जो पूरी टर्म है ये उसके कांस्टेंट होने पर है, यानी कि अगर यहाँ पी लिखा है तो प्रेशर हमने कांस्टेंट रखा हुआ है। फिर आया equals to minus R log K P minus R T D log K P by D T. अब आप सोच रहे होगे कि ये डिफरेंशियल कैसे हुआ है। मैथ्स वाले स्टूडेंट्स को पता होगा कि ये डबल डिफरेंशियल है। अब मैं बताती हूँ कि असल में हुआ क्या है। तो देखो, जैसे अगर हमारा ये इक्वेशन दी हुई थी डेल्टा जी बराबर minus R T log K P, है ना, ये इक्वेशन दी थी। अब हमें पता है ये जो आर है ये तो कांस्टेंट है, क्या है, गैस कांस्टेंट है, कांस्टेंट वैल्यू है। तो जब हमने डिफ्रेंशिएट किया, सबसे पहले इसे तो ऐसे का ऐसे ही लिख दिया डी बाई डी टी और कैसे एट कांस्टेंट प्रेशर। उसके बाद आर को रख लो बाहर, ठीक है, आर को रख लेना बाहर। अब हमारे पास दो टर्म्स बचे, एक टी बचा और एक लॉग के पी बचा, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके टर्म पे, मतलब किसके रेस्पेक्ट में, टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में। तो जब हम टी को करेंगे तो बाकी किसी को नहीं छेड़ेंगे, ठीक है? और जब लॉग के पी को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो बाकी किसी और चीज़ को नहीं छेड़ेंगे। तो अब सबसे पहले टी को डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो जब हम टी को टी के रेस्पेक्ट में ही डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वन आएगा, क्योंकि टेम्परेचर को टेम्परेचर के साथ ही डिफ्रेंशिएट करें अगर तो वन आ जाएगा। तो इसलिए अगर हम आर बाहर रख लें तो टी को डिफ्रेंशिएट करा तो बचा केवल लॉग के पी, है ना? यहाँ ये ऊपर वाला माइनस ही था, लॉग के पी प्लस अब लॉग के पी को डिफ्रेंशिएट करें तो टी को नहीं छेड़ेंगे, तो टी ऐसे का ऐसा ही, और लॉग के पी को डिफ्रेंशिएट करा हमने तो ये आया D log K P by D T, okay, और ये हो गया ब्रैकेट बंद। अब क्या करा, ब्रैकेट ओपन करा, आर की मल्टीप्लाई करी तो minus R log K P और minus R T D log K P by D T. तो देखो यहाँ पर भी यही चीज़ लिखी हुई है, ये आई minus R log K P minus R T D log K P by D T. उसके बाद क्या करा हमने, इसी इक्वेशन को मल्टीप्लाई किया टी से, ठीक है। तो ये इधर भी हमने टी से मल्टीप्लाई करा और इधर भी हमने टी से मल्टीप्लाई करा, तो ये हो गया minus R T log K P और ये हो गया माइनस आर टी स्क्वायर और बाकी सब सेम। उसके बाद हमने फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन को कंबाइन किया। अब फर्स्ट इक्वेशन कौन सी थी, ये वाली, ये है हमारी first equation, this is first equation. और उसके बाद सेकंड इक्वेशन कौन सी है, ये वाली, this is our second equation. तो इन दोनों तो इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन करने के बाद हमें मिला T delta D T D G by D T and bracket में P equals to delta G minus R T square D log K P by D T. अब हुआ क्या है, देखो इस वाले इक्वेशन में और इस वाली इक्वेशन में ये वाला जो टर्म है ये कॉमन है, तो जब हम इसे कंबाइन कर रहे होंगे ना तो ये दोनों टर्म आपस में कट जाएंगे, तो बचेगा क्या, ये बचेगा, ये बचेगा और डेल्टा जी बचेगा। तो उसी से आया है ये वाला टर्म यहीं का यहीं, फिर डेल्टा जी माइनस ये वाला टर्म, ठीक है। उसके बाद हम इसे और किस तरीके से लिख सकते हैं कि इस पूरी माइनस की वैल्यू को उधर ले जाएं तो प्लस की हो जाएगी और इस पूरी वैल्यू को इधर ले आए तो माइनस की हो जाएगी। तो वही किया है हमने, इस माइनस की वैल्यू को उधर ले गए प्लस की बन गई और फिर डेल्टा जी यहीं का यहीं और इस वैल्यू को इधर ले आए तो ये बन गई माइनस की वैल्यू। तो ये आया R T square D log K P by D T is equals to delta G minus T D delta G by D T और एट कांस्टेंट प्रेशर। ओके, अब हमें पता है कि जो गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन होती है, हमने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ी है, जो गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन होती है वो होती है delta G is equals to delta H plus T D delta G by D T at constant pressure. अब ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन यानी कि थर्ड इक्वेशन और दिस इज़ फोर्थ इक्वेशन. तो थर्ड इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन को अगर हम कंबाइन करें तो देखो ये और ये, ये प्लस में चीज, ये प्लस में है और ये माइनस में है, तो ये दोनों चीज़ें कैंसिल हो जाएंगी। जब हम इन दोनों इक्वेशन को जोड़ेंगे तो ये दोनों प्लस माइनस में है, सेम चीज़ें हैं, तो ये कैंसिल हो जाएंगी। बचेगा क्या? डेल्टा एच बचेगा और ये वाला टर्म बचेगा, क्योंकि डेल्टा जी भी कैंसिल हो जाएगा, है ना। आप लिख कर करके देखना, बहुत ईजी है। तो हमने इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन किया तो क्या बचा, ये वाला टर्म बचा R T square D log K P by D T is equals to delta H. और फिर हम इसे और किस तरीके से लिख सकते हैं कि आर टी स्क्वायर को हमने डेल्टा एच के नीचे भेज दिया, D log K P by D T is equals to delta H by R T. तो यही जो इक्वेशन फिफ्थ है, यही जो इक्वेशन फिफ्थ है, यही है हमारी van't Hoff रिएक्शन की इक्वेशन। लेकिन असल में van't Hoff रिएक्शन, मतलब van't Hoff equation कहना ज़्यादा बेटर होता है van't Hoff isochore रिएक्शन कहने की जगह, ठीक है। तो ये है हमारी इक्वेशन। अब इसको याद रखना क्योंकि अभी इसके इसी इक्वेशन से हम आगे इसका इंटीग्रेशन भी करके दिखाएंगे, जिससे एक और इक्वेशन निकलेगी, वो भी van't Hoff equation का ही एक, एक रूप होगा, एक फॉर्म होगा। चलिए देखते हैं। तो देखो हमने एक फार्मूला पढ़ा है जिसमें केपी और केसी के बीच रिलेशन होता है। तो वो फार्मूला क्या है, K P equals to K C R T की होल पावर डेल्टा एन। अब यहाँ पर केपी हमें पता है प्रेशर के टर्म्स में, पार्शियल प्रेशर के टर्म्स में जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है वो केपी होता है, और कंसंट्रेशन की टर्म्स में जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होता है वो केसी होता है। आर गैस कांस्टेंट है और टी टेम्परेचर। अब ये जो डेल्टा एन है वो क्या है, delta N is the increase in the number of molecules in the gaseous reaction. आपको इससे ना समझ में आए तो सबसे इजी है, डेल्टा एन होता है प्रोडक्ट्स के जो मोल्स होते हैं माइनस रिएक्टेंट्स के जो मोल्स होते हैं, ठीक है, वो होता है डेल्टा एन। याद रखना प्रोडक्ट के मोल्स में से रिएक्टेंट के मोल्स माइनस करेंगे, उल्टा मत करना, ठीक है। तो डेल्टा एन की वैल्यू माइनस में भी आ सकती है। चलिए तो उसके बाद देखेंगे इस फिफ्थ वाली इक्वेशन में केपी की जगह केसी की वैल्यू रखेंगे और साथ में क्या करेंगे, लॉग लेंगे। देखो ये जो सिक्स्थ वाली इक्वेशन है यानी कि ये वाली इक्वेशन है K P equals to K C R T delta N, इसके साथ हम सबसे पहले इसका लॉग लेंगे और लॉग लेने के बाद इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, लॉग लेंगे और फिर करेंगे डिफ्रेंशिएट।
तो ये आया log K P equals to log K C plus delta N log R T. अब आप सोच रहे होगे ये डेल्टा एन आगे कैसे आ गया, मतलब क्या हुआ? तो हुआ क्या, जैसे इक्वेशन थी के पी बराबर के सी आर टी की पावर डेल्टा एन, तो हुआ ये है कि ये तो हो गया सीधे सीधे लॉग के पी, ये हो गया लॉग के सी। अब प्लस कहाँ से आया? जब कोई भी टर्म्स दो मल्टीप्लाई में होती हैं तो लॉग में जब हम उसे खोलते हैं तो प्लस करके लिखते हैं, इसलिए लिखा हमने लॉग आर टी। अब ये याद रखना कि जितनी भी चीज़ पावर में होगी वो लॉग के आगे मल्टीप्लाई में आ जाती है। तो यहाँ पे आएगा डेल्टा एन, यानी कि ये बना log K C plus delta N log R T. Okay, उसके बाद हमने इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट किया तो d log K P by D T is equals to d log K C by D T. अब यहाँ पे देखो ये वाली चीज़ तो कांस्टेंट थी ना, टी वाली चीज़ तो कांस्टेंट थी और आर को, वो सॉरी आर वाली चीज़ तो कांस्टेंट थी, तो जब हमने केवल एन को करा तो डेल्टा एन बाई टी आ गया। उसके बाद हमने इक्वेशन फिफ्थ और इक्वेशन सेवन्थ को कंबाइन किया। इक्वेशन फिफ्थ कौन सी थी हमारी? ये वाली लॉग के पी वाली, ये थी इक्वेशन फिफ्थ। उसके बाद जो इक्वेशन सेवन्थ हमने अभी निकाली है वो है इक्वेशन सेवन्थ। अब हमने जब इन दोनों इक्वेशन को कंबाइन किया तो आया d log K C by D T is equals to minus H by R T square minus delta N by T. फिर हमने सिंपली यही किया है कि देखो आर टी स्क्वायर, यहाँ नीचे वाला देखना, डिनोमिनेटर देखना, यहाँ आर टी स्क्वायर है, यहाँ टी है। अब हमने इसमें एल सी एम लिया, किसका? आर टी स्क्वायर का एल सी एम लिया, तो R T square L C M लिया तो ये तो डेल्टा एच रह गया और यहाँ पे आया delta N dot R T. अब एक टी कहाँ गया, इस वाले टी से कैंसिल हो गया। जब हम एल सी एम लेते हैं तो अगर नीचे सेम चीज़ होती है तो एक पावर कैंसिल हो जाती है। तो ये हुआ d log K C by D T is equals to delta E by R T square. Okay, तो यहाँ पर ई क्या है, delta E is the increase of energy और enthalpy of reaction at constant volume. अब इक्वेशन एट जो आई, जो हमने डिराइव करी इक्वेशन एट, वो भी एक तरीके की van't hoff isochre equation ही है या फिर van't hoff equation ही है, मतलब उसी का एक दूसरा फॉर्म है। ठीक है, एक तो फिफ्थ वाली इक्वेशन आई थी वो थी van't hoff equation, उसी का दूसरा रूप है हमारी ये एट्थ इक्वेशन, और उसी का एक और निकालेंगे जो हम इंटीग्रेशन के बाद निकालेंगे। तो इंटीग्रेशन के लिए हमने क्या करा, अगर मान लो डेल्टा एच कांस्टेंट है, डेल्टा एच माने एंथैल्पी, अगर वो कांस्टेंट है डिफरेंट टेम्परेचर्स पर, तब अगर हम इक्वेशन फिफ्थ को इंटीग्रेट करें, इक्वेशन फिफ्थ यानी ये वाली इक्वेशन this one, अगर हम इसे इंटीग्रेट करें तो क्या होगा देखते हैं। अच्छा, इसमें ये बात देखना कि जब हम इस डिफरेंशियल वाली चीज़ को इंटीग्रेट करेंगे ना, तो ये डिफरेंशियल हट जाएगा, ठीक है। अगर हम डिफरेंशियल वाली चीज़ को इंटीग्रेट करते हैं तो डिफरेंशियल हट जाता है, केवल क्या रह जाएगा, लॉग के पी रह जाएगा। तो यहाँ पे भी यही हुआ कि यहाँ रह गया log K P equals to integral integral delta H by R T square D T minus is equals to minus delta H by R T plus constant. अब देखो लॉग ई को, लॉग बेस ई को, जब ये बेस में ई लिखा हुआ है, लॉग बेस ई को लॉग बेस टेन में अगर हम कन्वर्ट करते हैं तब वहाँ इस्तेमाल करते हैं two point three zero three, इसलिए यहाँ two point three zero three आया। तो log base ten K P is equals to minus delta H upon two point three zero three R T plus constant. ये भी एक इक्वेशन है हमारी, यानी कि इंटीग्रेटेड फॉर्म है किसकी, van't Hoff isochore की या van't Hoff equation की। तो ये था हमारा पूरा van't Hoff isochore का डेरिवेशन, उसकी इक्वेशन, और इसी को हम कहते हैं van't Hoff equation. तो हमने दो van't Hoff की इक्वेशंस पढ़ ली, एक हमने पिछली वीडियो में van't Hoff isotherm पढ़ा था और ये है van't Hoff isochore. That's all for today. आपको और जो भी टॉपिक समझने हो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं पहले वीडियोस उन टॉपिक पर बना दूंगी। I hope आपको समझ आया होगा। Thank you.